तो जैसा कि पिछले एपिसोड में हमने देखा था, तो यहाँ पर एक ओल्ड मैन और एक लड़की जा रहे थे बातें करते हुए, और ये लड़की पूछती भी है कि वो जो सीनियर सेंग न्यू है वो कितने पावरफुल है। ओल्ड मैन बताते हैं कि बहुत पावरफुल तो नहीं होंगे, मतलब इन लोगों से तो बहुत है, सोल फॉर्मेशन के लेट फेज में होंगे। और जैसे ये बात ये बोलते हैं तभी अचानक से यहाँ पर बिजलियाँ और बढ़ जाती हैं। अब आगे आगे जाने से पहले मैं जो भी चीज़ें एक्सप्लेन करता हूँ ध्यान से सुना करो, क्योंकि ये novel सच में थोड़ा कठिन है, नहीं तो फिर कन्फ्यूज़न आता है तुम लोगों को। आगे आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पर ओल्ड मैन अपने डिसाइपल को ग्रैब करते हैं और यहाँ से काफ़ी तेज़ी से निकलने लगते हैं, और साथ में ये अपने एक मिरर को यूज़ करते हैं ताकि इन बिजलियों से बच सके, लेकिन इनका मिरर भी यहाँ पर कोलैप्स कर जाता है। फिर भी बिजलियाँ इनकी तरफ बढ़ी रही थी। अब इस लड़की के टीचर कहते हैं कि तुम निकलो, मैं इन बिजलियों को देखता हूँ। लड़की काफ़ी निराश हो जाती है, कुछ कहने ही वाली थी, पर तभी जो लाइटनिंग इनकी तरफ बढ़ रही थी वो अचानक से रुक जाती है और यहाँ पर एक यंग मैन सामने दिखाई देता है। अब ये यंग मैन ये कोई और नहीं wang lin था, जो कि इस डिसाइपल और उसके टीचर को देखता है और फाइनली मन में बोलता है कि प्लेनेट सुजाकू मैं वापस आ चुका हूँ। और wang lin इनसे पूछता है कि फेलो कल्टीवेटर, कुछ मेजर हुआ क्या सुजाकू प्लेनेट में इन कुछ महीनों सालों में? क्योंकि wang lin का अंदाजा था रेड बटरफ्लाई का एक हाथ गया है तो माहौल तो काफ़ी खतरनाक होगा। अब ओल्ड मैन भी कहता है कि सीनियर इन दिनों बहुत सी चीज़ें हुई हैं, आप किस चीज़ के बारे में जानना चाहोगे? wang lin भी कहता है कि सभी चीज़ों के बारे में बताओ। अब ओल्ड मैन बोलता है सबसे बड़ा जो चीज़ है, सबसे बड़ा जो नाम है फिलहाल वो है सेंग न्यू का। wang lin हैरान था क्योंकि ये नाम तो इसका ही है। इस दौरान ये लड़की भी बोलती है कि रेड बटरफ्लाई का हाथ उन्होंने उखाड़ दिया था। wang lin एक फेंट स्माइल देता है और wang lin अब पूछता है कि शेंग न्यू दिखता कैसा है और क्या सुजाकू वाले उसे ढूंढ नहीं रहे हैं? लड़की बोलने वाली थी पर इसके मास्टर इसे रोक देते हैं। और अब ये ओल्ड मैन बताता है कि जो सुजाकू प्लेनेट के सीनियर्स हैं उन्होंने अभी तक तो शेंग न्यू को कैप्चर करने का कोई आदेश नहीं दिया है। फिलहाल wang lin इस दौरान एक बॉटल निकालता है और इस लड़की की तरफ उछाल देता है और कहता है कि तुम काफ़ी ऑनेस्ट हो, स्मार्ट हो, not bad, अपने टीचर से अच्छी हो और इस पिल्स की मदद से तुम कोर फॉर्मेशन लेवल पे पहुंच जाओगे, यही मेरा तुम्हारे लिए गिफ्ट है। और wang lin यहाँ से गायब हो जाता है। अब इस दौरान ये लड़की अपने टीचर से पूछती है ये किस प्रकार का पिल है। इसका टीचर जब पिल को स्मेल करता है तो ये अवाक था कि भाई ये इनके कंट्री में तबाही मचा सकता है, इतना पावरफुल पिल है, इतना कीमती है, इसे शैटर्ड अर्थ पिल्स कहते हैं। इधर wang lin अपना जो कंट्री ऑफ चू था उसकी तरफ बढ़ गया था, यानी कि सी ऑफ डेविल्स के आसपास वाले एरिया में था। wang lin पहले ही वापस आ सकता था, लेकिन इसका जो कॉल्ड्रन था जिससे ये वापस आया था, रेन कॉल्ड्रन, उसमें कुछ प्रॉब्लम था, क्योंकि जब ये टेलीपोर्ट किया था खुद को तो एक अलग ही प्लेनेट पे पहुंच गया था जहां पर कोई नहीं था। और wang lin ये सोच रहा था कि ये उस प्लेनेट पर वापस जाएगा क्योंकि वहां पर इसने एक पावरफुल एनर्जी जमीन के नीचे फील किया था।
और जो स्टार कंपास है इसको यहाँ पर ये यूज़ नहीं कर सकता। स्टार मतलब तारा होता है, तो प्लेनेट के जब तुम बाहर निकलोगे और दूसरे प्लेनेट पे जाना होगा तभी तुम इसे यूज़ कर पाओगे। और वैसे भी स्टार कंपास पूरा नहीं था, एक मटेरियल इसमें मिसिंग था। अब Wanglin इस दौरान एक स्ट्रॉ हैट निकालता है और पहन लेता है। और Wanglin का इरादा ये था कि ये जल्दी से क्लोज डोर कल्टीवेशन में जाएगा और सोल फॉर्मेशन के मिड स्टेज में पहुंच जाएगा। साथ में इस हैट को जो कि इसे उस ओल्ड मैन ने दिया था उसे भी समझना था। और साथ में टासिन करके जो बंदा था एंशिएंट गॉड लैंड पर, वो भी पावरफुल बन गया होगा, तो उससे भी सतर्क रहना है। इस दौरान इसे इसके फ्यूचर टीचर टियान युनजी की भी याद आती है, जिससे ये सेलेस्टियल रियल में मिला था। और वो डालुओ सेक्ट का ओल्ड मैन यानी लिंग टियान हो, उसके बारे में भी ये सोचता है। और साथ में सीनियर जाओई की भी याद आती है, क्या वो उस बंदे को मार पाए होंगे यानी लिंग टियान हो को। फिलहाल Wanglin इसके पास अब स्पिरिचुअल स्टोन थे, तो एक एंशिएंट ट्रांसफर एरे में ये एंटर कर जाता है। समय बीतता है, एक महीना और निकल चुका था। Wanglin एक दूसरे ट्रांसफर एरे के बाहर खड़ा था और इस समय यह सेलेस्टियल जेट्स को निकालता है जो कि स्पिरिचुअल स्टोन से भी ज़्यादा पावरफुल होते हैं। क्या ये इन्हें ट्रांसफर एरे में यूज़ कर सकता है? और फिलहाल ये ट्राई करता है ट्रांसफर एरे में डाल करके। अब इस बार एंशिएंट ट्रांसफर एरे ज़्यादा चमकता है और ट्रांसफर एरे में क्रैक्स आने लगते हैं। और Wanglin को यहाँ पर एक मैप के जैसा दिखता है जिसमें एट डॉट्स थे। एरे ही कोलैप्स कर जाता है और Wanglin अपने सेलेस्टियल जेड को रख लेता है। और जो ट्रांसफर एरे का पावर था मानो उसकी बॉडी में एंटर करता है और Wanglin अचानक से आठ लाख किलोमीटर दूरी पर सी ऑफ डेविल से ट्रैवल कर चुका था। और इतनी दूरी तो ऐसे महीनों लग जाते हैं ट्रैवल करने में ट्रांसफर एरे से भी। सेलेस्टियल जेड अब उतना प्योर भी नहीं था, उसके अंदर में एक ग्रे ऑरा को देखा जा सकता था। पर Wanglin के माइंड में जब वो एक्सप्लोजन टाइप हुआ था तो एक मैप एंटर कर गया था और Wanglin को समझ में आया था कि ट्रांसफर एरे को यूज़ कैसे करते हैं। शायद ये फ्यूचर में इसे भी समझ सकता था। अब इस दौरान Wanglin अपने बीच ट्रैप को टच करता है जिसके अंदर वो टोड हुआ करता है, लेकिन फिलहाल वो काफ़ी इंजर्ड था। अब वो जो टोड था वो महीनों महीनों में Wanglin से एनर्जी लेता था क्योंकि इंजर्ड था। और Wanglin फिलहाल खुद से भी एनर्जी भेजता था, नहीं तो थंडर टोड मर जाता। और ये सोचता है क्या पता वानिर यानी कि ली मुआन इसे क्योर कर पाए। इधर सीन शिफ्ट होता है और ली मुआन को दिखाया जाता है जो कि जिथर बजा रही थी। सौ साल बीत गए थे Wanglin से आखिरी बार मिले हुए। Wanglin के लिए तो ये पलक झपकते निकल गए थे, पर ली मुआन के लिए ये समय बहुत लंबा था और ये अब तो ओल्ड दिखने लगी थी, इसके चेहरे पर झुर्रियाँ थी क्योंकि जो हेवन डिफाइंग बीट का वो जो ड्यू था यानी स्पिरिचुअल लिक्विड, अब ये भी इसके ऊपर काम नहीं करता था और अभी भी ये कोर फॉर्मेशन के लेट फेज में थी। और इसके हिसाब से अगर दस सालों के अंदर ये नासेंट सोल पे नहीं पहुंची तो ये ख़त्म हो जाएगी, यानी कि मर जाएगी। और मन ही मन कहती कि Wanglin तुम हो कौन। इसके दिल में एक अलग ही दर्द था। और ये फिर मन में कहती कि शायद Wanglin जब तुम वापस लौटो हम मिल तो ले शायद, लेकिन लाइफ और डेथ की वजह से हम फिर से अलग हो जाएंगे, मतलब मैं मर जाऊंगी। आंखों में इसके आंसू थे। अब इस दौरान इसके कमरे के बाहर दो लोग खड़े थे और दोनों के बाल सफ़ेद थे। और अंदर मतलब बाहर से एक बंदा कहता है कि सेक्ट मास्टर जिथर मत बजाओ, वैसे भी आप काफ़ी वीक हो चुके हो। ये इस बंदे का नाम लियू फे था।
और ये मनी मन सोचता है कि इनके सेक्ट मास्टर तीन बार ट्राई कर चुकी हैं नासेंट सोल में जाने का इन सौ सालों में, और तीनों बार फेल हुई हैं। अगर ये उस बंदे से मिलना नहीं चाहती तो शायद अब का कब का मर चुकी होती। अब लियो फे के बगल में जो दूसरा बंदा खड़ा था उसका नाम था सॉन्ग किंग, और ये दोनों बातें करते हैं कि क्या वो बंदा सच में जिंदा होगा, यानी ये Wanglin की बात कर रहे थे। सॉन्ग किंग कहता है मरा तो नहीं होगा वो, लेकिन मेरे हिसाब से वो नासेंट सोल के लेट फेज में होगा, लेकिन वो भी अगर आ जाए तो शायद हमें बचा नहीं सकता, क्योंकि एक फॉरेन कल्टीवेटर आया था जो कि अलग अलग सेक्ट को ख़त्म कर रहा था और शायद उसका पावर लेवल सोल फॉर्मेशन में था। इनका एक और साथी था लियू चैंग करके, क्योंकि टोटल ये लोग छः लोग थे जो कि नासेंट सोल पर थे। जब Wanglin यहाँ पर आया था, Wanglin ने दो को मारा था, बचे चार थे। उनमें से लियू चांग तीस साल पहले मर गए थे जब वो सोल फॉर्मेशन पे नहीं पहुंच पाए थे। इधर ली मुआन अपने जिथर म्यूजिक को रोक देती है और इन दोनों को अंदर बुलाती कि बात करते हैं, क्योंकि ये अच्छा फील नहीं कर रही थी। लियू फे समझाता है कि सेक्ट मास्टर आपका हेल्थ इंपॉर्टेंट है, जिथर को छोड़ो। अब इस दौरान ली मुआन पूछती है एल्डर गोंगसुन का कुछ पता है? सॉन्ग किंग बताता है कि एल्डर गोंगसुन उस कल्टीवेटर से सात दिन पहले मिलने गए थे, अभी वापस नहीं आए। और मुआन इनसे पूछती है कि वो कल्टीवेटर है कहाँ का जो अलग अलग सेक्ट को ख़त्म कर रहा है। अब लियू फे बताता है मुझे बस इतना पता है कि वो पॉइजनस इंसेक्ट्स यूज़ करता है और मानो खून का प्यासा है। इस दौरान ली मुआन खिड़की से बाहर देख रही थी, इसका बॉडी ऐसा कांपने सा लगता है और ये खून की उल्टी करती है। लियू फे और सॉन्ग किंग और ज़्यादा चिंतित हो जाते हैं और ली मुआन कहती है कि मैं आप दोनों का सोल एसेंस ब्लड वापस लौटा देती हूँ, उसके बाद आप लोग यहाँ से निकल जाना। लियू फे और सॉन्ग किंग काफ़ी उदास होते हैं। हालांकि Wanglin ने इन दोनों का सोल एसेंस ब्लड ली मुआन को दिया था, लेकिन ये कभी ली मुआन के अगेंस्ट गए भी नहीं थे और ली मुआन भी इन्हें काफ़ी रेस्पेक्ट देती थी। इस दौरान ये कहते हैं कि ओयांग जी एक एक्सटेंशन पिल बना रहा है, शायद वो आपकी मदद कर सके उम्र बढ़ाने में। पर मुआन कहती नहीं, कुछ भी कर लें हम, दस साल से ज़्यादा मैं नहीं जीने वाली और कुछ एक सालों में मेरे पूरे बाल भी सफ़ेद हो जाएंगे। इस दौरान ये डिस्कस करते हैं कि जायंट डेमन सेक्ट भी हमारी मदद नहीं कर रहा है उस फॉरेन कल्टीवेटर से, क्योंकि जायंट डेमन क्लैन इन्हें यूज़ करता था एल्केमी पिल्स के लिए, लेकिन वो लोग जब से शेंगन्यू से मैटर हुआ था तब से इधर भी ध्यान नहीं दे रहे थे। और इस दौरान लियू फे सोचता यार ये सेंगन्यू है कौन, क्योंकि जायंट डेमन क्लैन पे यह आरोप लगा था चीहू की वजह से कि ये लोग शेंगन्यू का साथ दिए थे, इसलिए ये लोग अभी एकदम शांत बैठ गए थे। इस दौरान सॉन्ग किंग मजे में कहता है काश ये शेंगन्यू हमारे कंट्री का दोस्त होता तो हम आराम से ये जो फॉरेन कल्टीवेटर है उससे फाइट कर पाते, क्योंकि शेंगन्यू का नाम काफ़ी फेमस था रेड बटरफ्लाई का एक हाथ उखाड़ने की वजह से। ली मुआन इस दौरान कहती है कि सभी लोगों को इन्फॉर्म कर दो और तुम लोग भी निकलो, अब मैं तुम्हारी एसेंस ब्लड वापस करने वाली हूँ। और लियू फे कहता है आप भी चलो हमारे साथ, पर ली मुआन मना कर देती है।
और इसे कोई डर भी नहीं था। इस दौरान ये लोग यहाँ से चले जाते हैं और ली मुआन अपने आईब्रोज के बीच वाले हिस्से को टच करती है और यहाँ से एक क्रिएचर बाहर आता है, जैसे ये बोलती है, लिटिल लिंग तुम्हारे मास्टर कहाँ है? ये Wanglin का सेकंड डेविल था। इधर सीन शिफ्ट होता है और Wanglin को दिखाया जाता है, जो कि फिलहाल सी ऑफ डेविल्स के एरिया में था और ये कंट्री चू की तरफ देखता है और इसका दिल पता नहीं क्यों इसमें अल-, अलग से बेचैनी थी, ऐसा इसने कभी फील नहीं किया था। अब ये सोचता है कहीं अंदर का कुछ प्रॉब्लम तो नहीं है, मेरे ओरिजिन सोल्स में चेंज आ रहे हो क्योंकि मैं सेलेस्टियल वर्ल्ड से जस्ट आया हूँ। और इस दौरान इसे वानेर की बहुत याद आ रही थी और उसके लिए ये कुछ खरीदने जाता है। इसके चेहरे पर एक अलग स्माइल था। Wanglin रुकता नहीं है, बहुत सारे ट्रांसफर एरेज को पार करता है और एक सिटी के आसपास था जिसे डेविल रेबेल कहा जाता है। सी ऑफ डेविल्स के जो दस मशहूर शहर थे उनमें से ये एक था। कुछ स्पिरिचुअल स्टोन्स को ये यहाँ पर देता है और सिटी के अंदर प्रवेश कर जाता है। Wanglin इस दौरान एक पवेलियन में एंटर करता है और सेकंड फ्लोर पे जाने लगता है। मतलब ये ट्रेजर हाउस था, लेकिन इसे अभी तक कुछ पसंद नहीं आता। थर्ड फ्लोर पे एंटर करता है और यहाँ पर एक इसे मिडिल एज मैन दिखते हैं जो कि एक एंशिएंट स्क्रॉल को देख रहे थे और मजे में थे। अब ये जब Wanglin को देखते हैं तो पूछते हैं कि हेलो कस्टमर, आप कुछ खरीदना चाहोगे? Wanglin बोलता है हाँ, एक पिल रेसिपी। अब मिडिल एज मैन बोलता है हमारे पास बहुत सारे पिल रेसिपीज हैं, रैंक फाइव वगैरह के। Wanglin पूछता है रैंक फाइव या उससे ऊपर के भी चाहिए मुझे। मिडिल एज मैन थोड़ा सीरियस हो जाता है। अब मिडिल एज मैन कहता है रैंक फाइव के भी हमारे पास तीन ही रेसिपीज हैं, वो बहुत महंगे होते हैं, आप थोड़ा वेट करो। अब ये मिडिल एज मैन थोड़ी देर बाद वापस आता है तीन बॉक्सेस के साथ और साथ में इसके एक ओल्ड मैन भी बाहर आते हैं। Wanglin देखता है बॉक्सेस को, इनमें से दो, जो दो पिल रेसिपीज थी वो तो चू सेक्ट का ही थे, मतलब चू कंट्री के क्लाउड स्काई सेक्ट का था, यानी जहाँ की अपनी लीमुआन है, और एक था वर्ल्ड सेक्ट का। तो Wanglin दो पिल्स को रेसिपीज को तो देखता भी नहीं है क्योंकि वो क्लाउड स्काई सेक्ट के थे। ये वर्ल्ड सेक्ट वाले रेसिपी की तरफ देखता है और बोलता है मुझे ये चाहिए, लेकिन क्या तुम्हारे पास रैंक सिक्स का कोई पिल रेसिपी है? अब इस दौरान ओल्ड मैन बोलता है कि है हमारे पास एक रैंक सिक्स का पिल का रेसिपी, पर वो प्राइसलेस है, प्राइसलेस है, उसके लिए हमें दो महीने चाहिए और ऑक्शन में ही वो बिकेगा। Wanglin कहता फिर जाने दो, ये रैंक फाइव का ही पिल रेसिपी दे दो। अब ये बंदा पूछता है कि आप इसे खरीदने कैसे वाले हो, एक्सचेंज करने वाले कुछ बदले में या स्पिरिचुअल स्टोन देने वाले हो? Wanglin सीधा बोलता है स्पिरिचुअल स्टोन। अब मिडिल एज मैन बोलता है कि इसके लिए बहुत सारे स्पिरिचुअल स्टोन्स चाहिए, वो भी हाई क्वालिटी के। अब Wanglin उसमें से एक अपने बैग में से एक आइटम निकाल के इनकी तरफ उछाल देता है और इस दौरान Wanglin एक कोल्ड ऑरा रिलीज करता है। ओल्ड मैन भी अवाक था, इवन इसका नासेंट सोल मानो डिस्ट्रॉय हो जाएगा और Wanglin को अब रोकता ही नहीं। और Wanglin एक हाई क्वालिटी का स्पिरिचुअल स्टोन का बस एक चौथा हिस्सा ही नहीं देता है और यहाँ से निकल जाता है। उसके बाद यह ट्रैवल करते करते चू कंट्री के बॉर्डर के काफ़ी करीब पहुंच चुका था और बीच में भी ये बहुत सारे रैंक फाइव के पिल रेसिपीज अलग-अलग कंट्रीज से खरीदता है। और ये मन ही मन सोच रहा था जब ली मुआन अब उसे ये वानिर बोलता है, अगर इसे देखेगी तो काफ़ी खुश होगी। ये फिर से उस टोपी को पहन लेता है क्योंकि इस टोपी के बाद कोई इसे पहचान नहीं पाता था। लेकिन Wanglin जब चू कंट्री के अंदर पहुंचता है तो क्लाउड्स का सेट की तरफ देखता है और गुस्से में कहता है तुम मरना चाहते हो, और अचानक से ये यहाँ से गायब हो जाता है। अब इसे इसने किसे कहा था वो हमें आगे पता चलेगा। अब यहाँ पर जांग भाई के बारे में बताया जाता है। इस बंदे ने अपने क्लैन को भी धोखा दिया था। उसके बाद ये नाइन घोस्ट डेसोलेट वैली में एंटर कर गया था। सौ सालों तक वहां पर रहा और वहां से निकलने के बाद वो सोल फॉर्मेशन लेवल का बंदा बन चुका था और बहुत सारे सोल फॉर्मेशन के बंदों को मारता भी है, खास करके अपने इंसेक्ट डेमन सेक्ट के लोगों को और अपने सीनियर्स को भी नाइन घोस्ट वैली में ले जाके फंसा देता है। तीस सालों के बाद ये सोल फॉर्मेशन लेवल पे ही था, लेकिन इसे एक रेन कॉल्ड्रन मिल जाता है और उसकी मदद से ये भी सेलेस्टियल रियल्म वांगलिंग के साथ ही गया था। अगर आपको याद हो तो ये वही बंदा है जो कि वांगलिंग से मदद मांगता है, जिसे हम ब्लड लस्ट कहते हैं, और पतला सा था, हैंडसम था, कोई तो सेलेस्टियल स्टोन उछाल के, बट वांगलिंग इसकी मदद नहीं करता है और वहां से निकल गया था। लेकिन जब वो बंदा इसका पीछा करता है तो इसे अपने प्लेनेट सुजाकू पर उसी समय वापस लौटना पड़ता है। और अब जब ये वापस लौटा था तो ये अपने इंसेक्ट्स को यहाँ के लोगों की ऑरा को खिलाने लगा था ताकि और ज़्यादा स्ट्रॉन्गर बन सके। और इस समय इसकी नज़रें, ये वही बंदा था जो कि अलग अलग सेक्ट को अभी मार रहा था, जिसके बारे में लीमुआन भी पूछ रही थी। और फिलहाल इसकी नज़र अब क्लाउड स्काई सेक्ट पे थी। इसने ये भी सुना था कि वहाँ के सेक्ट मास्टर काफ़ी सुंदर है, उसकी बॉडी में भी मैं अपने इंसेक्ट्स डालूंगा और उन्हें कल्टीवेट करूंगा। और इसने एक नासेंट सोल के लेट स्टेज के बंदे को मार दिया था जो कि क्लाउड स्काई सेक्ट का ही था। ये थे वो सीनियर जिसके बारे में मुआन पूछ रही थी। और इस दौरान इसे एक नाम सुनने को मिला था, वांग लिंग। वो बंदा मरने से पहले बोला था कि यार ये है कौन, जिसके बारे में वो बंदा भी बोल रहा था वांग लिंग, मैं इससे मिलना चाहूंगा, एक रैंक थ्री की कंट्री में इतना फेमस बंदा। और जांग भाई का इरादा ये था कि इनको ख़त्म करने के बाद ये नाइन घोस्ट वैली फिर से जाएगा, जहाँ पर अपने टीचर और सीनियर को इसने फंसाया है और उनकी बॉडी में इंसेक्ट वगैरह डाला है। तो वो इंसेक्ट अब तक कल्टीवेट कर चुके होंगे और उनकी मदद से ये सोल फॉर्मेशन के मिड स्टेज में पहुंच जाएगा। उसके बाद ये बोलता है कि शेंग न्यू, इस बार तो मैं तुमसे बदला लेके रहूंगा, तुमने मेरी मदद नहीं की थी सेलेस्टियल रियल्म में। इसका गुस्सा ये था कि शेंग न्यू ने इसकी मदद नहीं की थी और इसे पूरा इग्नोर मार दिया था, लेकिन इसे विश्वास नहीं था कि शेंग न्यू रेड बटरफ्लाई के एक हाथ को उखाड़ सकता है। और ये सोचता है कि शेंग न्यू से तो मैं ज़्यादा पावरफुल हूँ, तो सुजाकू में सबसे ज़्यादा फेमस मुझे होना चाहिए। इस दौरान ये भी सोचता है कि जो शेंग न्यू का थंडर टोड है वो ज़्यादा खतरनाक, मेरे इंसेक्ट्स को ईजिली मार देता है, लेकिन कुछ भी हो जाए अगर मेरे पास मेरे किंग इंसेक्ट्स आ गए तो फिर उसका थंडर टोड भी कुछ नहीं कर पाएगा। इधर जांग भाई ये सब सोचते सोचते क्लाउड स्काई सेक्ट के बाहर पहुंच चुका था और दूर से ही आवाज़ लगाते कि क्लाउड सेक्ट के जूनियर्स मेरी बात सुनो, यहाँ का फॉर्मेशन खोल दो और जो भी तुम्हारे पिल्स हैं मुझे दे दो, और तुम्हारी सेक्ट मास्टर पर्सनली बाहर आनी चाहिए, मुझे ग्रीट करनी चाहिए। अब ली मुआन की भी आवाज़ अंदर से जाती है कि आप पावरफुल हो, सोल फॉर्मेशन के बंदे हो, आप हमें क्यों परेशान कर रहे हो। जांग भाई काफ़ी खुश होता है, अच्छा तो क्लाउड सेक्ट के सेक्ट मास्टर और ये आवाज़ सुन के ही काफ़ी हैरान होता है, बहुत प्यारी आवाज़ थी। और इसके मन की जो लालच थी ये और बढ़ गई कि मैं देखना चाहूँगा कि ये वुमेन कितनी सुंदर है। अब ये अंदर जाना चाहता था पर यहाँ पर फॉर्मेशंस थे। जांग बाई पूछता ये फॉर्मेशन तो तुम लोग लगा नहीं सकते, किसने लगाया है? अब ली मुआन भी बताती ये जायन डेमन क्लैन का है, तो आप उनके लिए एटलीस्ट रुक जाओ। जांग बाई सोचता है जायन डेमन क्लैन, और इसे चीहू का नाम याद आता है और ये बोलता है अगर मैं इसे तोड़ भी दूँ तो कोई फर्क नहीं पड़ता। और जांग बाई काफ़ी खुश होता है क्योंकि ये जो जगह था क्लाउड्स का सेक्ट, ये बहुत सारे स्पिरिचुअल स्टोन से बना था और फिलहाल यहाँ के फॉर्मेशन को ये तोड़ देता है। इसके आसपास सौ फीट का इंसेक्ट का एक दीवार देखा जा सकता है और कुछ लड़कियां तो बस इसे देख के रोने लगती है, जो कि कि कंडेंसेशन लेवल पे होंगी या फाउंडेशन लेवल पे। और ये अपने इंसेक्ट से बहुत लोगों को मारने भी लगता है। ली मुआन अब फाइनली बोलती रुक जाओ, और इसे काफ़ी गुस्सा आ रहा था। और ली मुआन फाइनली बाहर आती। जांग बाई देखकर कहता है तुम सच में काफ़ी सुंदर हो, तुम्हारा नाम क्या है? ली मुआन बताती कि ली मुआन। ये बताने वाली नहीं थी, लेकिन ये फिर से इनके डिसाइपल्स को मारने लगता है तो इसे बताना पड़ता है। हालांकि कुछ दिन पहले ये अपने बहुत सारे डिसाइपल्स को यहाँ से दूर भेज चुकी थी, अभी भी ये काम चल रहा था क्योंकि बहुत सारे डिसाइपल्स थे, कितना जल्दी ये लोग खाली कर सकते थे। और अभी भी जो एल्डर्स थे लियू फे और सॉन्ग किंग, वो गए नहीं थे, वो यहीं पे रुके थे। अब इस दौरान उनमें से एक सीनियर पूछते हैं कि एल्डर जांग भाई आपको क्या चाहिए, आप बता दो बस। जांग भाई सीधा कहता है मेरा डिमांड सिंपल है, मैं तुम सभी को मारने वाला हूँ, तुम्हारे पिल्स ले लूंगा और ये जगह मेरा होगा, यहीं पर अब मैं कल्टीवेट करूंगा। और ये लड़की ली मुआन ये काफ़ी सुंदर है, ये मेरी दासी बन सकती है। अब ये सुन करके एक ओल्ड वुमेन थी जो कि ली मुआन के पिल्स के वजह से नासेंट लेवल पे पहुंची थी, काफ़ी गुस्से में कहती तुम्हारी इतनी मजाल। जांग बाई को गुस्सा आता है और ये अपने इंसेक्ट से इनके सोल को ही डिवोर कर जाता है। ली मुआन काफ़ी उदास थी और ये खून की उल्टी कर रही थी, पर ये करे तो करे क्या। और जांग बाई इस दौरान ली मुआन से बोलता है तुम सच में बहुत सुंदर हो, तुम मेरे इंसेक्ट्स के लिए एक घर बन सकती हो। ये अपने फिंगर पर अपने ब्लड को कंडेंस करता है जिसमें इसके इंसेक्ट्स हैं और ली मुआन की तरफ इन्हें बढ़ा देता है। पर जैसे इंसेक्ट्स बढ़ते हैं ली मुआन के फोरहेड से एक ब्लैक ऑरा निकलती है और इन इंसेक्ट्स को डिवोर कर जाते हैं। ये था सेकेंड डेविल। इधर ली मुआन इस दौरान कहती है मनी मन कि बिग ब्रदर वांग शायद हम अगले जन्म में ही मिले। अब ये सुनकर के जान भाई कहते हैं अच्छा ये वांग Wanglin है क्या, जिसके बारे में मैंने सुन रखा है, ये चू कंट्री में काफ़ी फेमस है, जिनको भी मैंने मारा था वो उसी बंदे का नाम ले रहे थे कि वो तुम्हें छोड़ेगा नहीं। कौन है ये बंदा, मैं भी इससे मिलना चाहता हूँ। पर तभी पीछे से आवाज आती है कि वो मेरी वाइफ है और मैं हूँ Wanglin. और यह आवाज़ काफ़ी कोल्ड थी। जान बाई के पीछे प्रकट होती है और जान बाई को पता भी नहीं चलता है। इधर जान बाई ने लियूफे की भी बॉडी में कुछ इंसेक्ट्स डाले थे, पर अब ये इंसेक्ट्स मरने लगते हैं और लियूफे अवाक था, ये तो वांगलिंग है सॉन्ग किंग के भी चेहरे पर एक मुस्कान थी। हालांकि इस बंदे में चेंजेस आए थे यानी अपने वांगलिंग में, पर इन्हें ये अभी भी पहचान सकते थे। ली मुआन भी इस बंदे को एकटक देख रहे थे, आंखों में एक आंसू था, खुशी का आंसू। और जान भाई ये तो परेशान था कि यार ये बंदा, इसे मैं फील नहीं कर पाया। अब ये पलट के देखता है वांगलिंग की तरफ और ज़्यादा इसके होश उड़ जाते हैं कि तुम तो शेंग न्यू हो। अब क्लाउड सेक्ट वाले जब ये नाम सुनते हैं कि शेंग न्यू मतलब अपना वांगलिंग ही शेंग न्यू है, सुजाकू में नंबर वन बंदा, मतलब फिलहाल फेमस लोगों में। और जो क्लाउड्स का सेक्ट के लोग थे ये और खुश हो जाते हैं, इन्हें पता था अब कोई तो आ चुका है जो इन्हें बचा सकता है। और वांगलिंग की आंखें काफ़ी कोल्ड थी, जैसे कि जब इसने टैंग फैमिली को मारा था वैसा। और ये कहता है तुम क्लाउड्स का सेक्ट को ख़त्म करना चाहते थे ना। और जो इसकी ऑरा निकल रही थी वांगलिंग की कोल्ड विंड वाली, जानवाई की बॉडी मानो फ्रीज होने लगती है, ऐसा किलिंग इंटेंट इसने आज तक कभी फील नहीं किया था। और जेंग भाई अब बोलता है मुझे नहीं पता था शेंग न्यू कि तुम क्लाउड्स का सेक्ट के हो, मैं सच में रेकलेस था। वांगलिंग बोलता है रेकलेस? इस दौरान इसके रेस्ट्रिक्शंस फ्लैग निकलते हैं और जान भाई की तरफ बढ़ते हैं। वांगलिंग इस समय पागलों की तरह हंस रहा था और ये फिर से रेस्ट्रिक्शंस फ्लैग से वही लांस यानी भाले के जैसा कुछ तो बनाता है। इसी लांस की मदद से इसने रेड बटरफ्लाई को भी हैरान कर दिया था। अब जान भाई पीछे भागने लगता है और वांगलिंग बोलता है टाइम। जान भाई की बॉडी अपने आप स्लो हो जाती है और वांगलिंग तेजी से आगे बढ़ता है। इस दौरान जान भाई एक सेंटीपेड यानी कोई क्रिएचर होगा जो कि वांगलिंग के आगे कर देता है और अपने बॉडी को कोकून से यानी रेसे सामान से घेर लेता है। पर वांगलिंग का लांस इतना पावरफुल था कि इसके कोकून को भी छेद देता है और जान भाई अब खून की उल्टी करने लगता है। जान भाई चिल्लाता है कि शेंग न्यू ज्यादा आगे मत बढ़ो। जान भाई यहाँ पर टेलीपोर्टेशन टेक्निक यूज करता है, भागने वाला था, पर वांगलिंग सीधा बोलता है डोमेन अटैक। और जो उसने टेलीपोर्टेशन खोला था उसे भी वांगलिंग डिस्ट्रॉय कर देता है। और जान भाई हैरान था, इसने खुद में बहुत सारे सोल फॉर्मेशन के बंदों को मारा था, पर वांगलिंग उनमें ज़्यादा खतरनाक था और इसका बैटल एक्सपीरियंस भी शायद इनसे ज़्यादा था। और वांगलिंग अब इसकी बॉडी से फिर से वही छल्ले जैसा निकलता है, सर्कल के जैसा, एक ब्लैक और दूसरा वाइट। और ये इससे कहता है तुम काफ़ी लकी हो, तुम मेरे लाइफ और डेथ डोमेन के लिए दूसरी कुर्बानी बनोगे। अब ये अपने राइट हैंड को चैंग बाई की तरफ बढ़ा देता है और बोलता है changes of life and death. और वांगलिंग इस समय अपने डोमेन को फुल पावर पे यूज कर रहा था, पर जान भाई भी एक प्राउड पर्सन था तो ये बहुत सारे इंसेक्ट्स को आगे भेजता है। और जान भाई इस दौरान कहता भी है कि तुम्हारे और मेरे बीच में कोई ग्रज नहीं है, क्यों हम एक दूसरे के खून के प्यासे बन रहे हैं। मैंने क्लाउड्स का इंसेक्ट के बस कुछ लोगों को ही तो मारा है। इधर वांगलिंग जब इसकी ऑरा रिलीज होती है तो आसपास ग्रे फॉग बनने लगते हैं और वांगलिंग ने आज तक जितने लोगों को मारा था सभी यहाँ पर दिखने लगते हैं इस लाइफ और डेथ डोमेन में। ये वांगलिंग का अपना रिइंकार्नेशन साइकिल था, हालांकि अभी काफ़ी वीक था। और वांगलिंग का जो डोमेन था वो सेकंड लेवल पे था, वहीं जांग बाई का अभी भी फर्स्ट लेवल पे। तो ये कितना भी कोशिश करता है ये कुछ कर नहीं पाता है, ये चीखने लगता है।
इसका जो सेंटीपीड था वो भी मारा जाता है और फिलहाल ये अपने ओरिजिन सोल के साथ यहाँ से भागने लगता है। Wang lin बोलता है एरोगेंस, और यहाँ पर Wang lin एक वॉर्टेक्स जैसा बनाता है और इसके ओरिजिन सोल को भी डिवोर कर जाता है। इस समय ये कोई स्क्रॉल यूज कर रहा था तो जांग बाई मर चुका था और इसकी बॉडी से अलग ही स्मेल आ रहे थे गंदे वाले। तो स्टोरी यहीं समाप्त करते हैं और मिलते हैं फिर कल एक नए Video के साथ।